Welcome to Job Updates by Shrenik Jain YouTube channel. Aeronautical Development Agency ADA सरकारी कंपनी की तरफ से रिक्रूटमेंट निकल करके आ रही है फॉर 2023, जहां पर सीटीसी प्रोवाइड कर रहे हैं 75,000 रुपीज़ पर मंथ। पीडीएफ के अंदर मेंशन किया गया है। प्रोजेक्ट इंजीनियर की वैकेंसी निकाली गई है। यस, All India अप्लाई कर सकते हैं और टेंशन मत लीजिए, विदाउट GATE स्कोर सिलेक्शन होने वाला है। पर देखो यार, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पहले बता देता हूँ ताकि आपका समय वेस्ट ना हो। B B Tech in specific branches ही अप्लाई कर सकते हैं, जैसे mechanical, production, industrial production, aerospace, aeronautical, electronics, electronics and communication, electronics and telecommunication, electronics and electrical, computer science, IT, instrumentation, electrical. दूसरा, यहाँ पर फ्रेशर्स अप्लाई नहीं कर सकते, मिनिमम 2 इयर्स का एक्सपीरियंस चाहिए। और तीसरा, ये परमानेंट जॉब नहीं है, कॉन्ट्रैक्चुअल जॉब है जो मैक्सिमम 5 इयर्स तक चलेगी। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो, फिट होते हो ये क्राइटेरियाज में, तो पूरा वीडियो देखना, नहीं तो यहाँ पर वीडियो को छोड़ सकते हो। और अगर वीडियो को छोड़ रहे हो, ज़रूर से इस वीडियो को लाइक कर देना ताकि उन स्टूडेंट्स तक पहुँच सके जो इंटरेस्टेड है और एलिजिबल भी है। तो चलिए अब डिटेल में बात करते हैं। और एक छोटा सा अनाउंसमेंट, अभी तक अगर आप Job Updates कम्युनिटी में नहीं जुड़े हो तो मैं आपको बता देता हूँ, आप जैसे ही सीरियस जॉब सीकर्स इस ग्रुप में पार्टिसिपेटेड है और यहाँ पर 1000 प्लस स्टूडेंट्स जुड़ चुके हैं, ठीक है। तो Shrenik Jain Study Simplified app की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जाइएगा, डाउनलोड कीजिए, विजिट दिस कम्युनिटी ताकि आप हेल्दी डिस्कशंस कर सको regarding the test preparation, teachers, courses, reviews, interview question, जो आपको वहाँ पर मटीरियल शेयर करना है सब कुछ आप कर सकते हो, ठीक है। चलिए, अब ये ADA का ऑफिशियल वेबसाइट है, तो आप देख सकते हो यहाँ पर ये जो न्यू नोटिफिकेशन है इस पर क्लिक करना तो ये पीडीएफ ओपन हो जाएगा। पीडीएफ के अंदर मैंने इंपॉर्टेंट डेटा हाईलाइट कर लिया है, जैसे सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट ADA का full form Aeronautical Development Agency, Ministry of Defence, Government of India के अंदर आती है। ये जो पीडीएफ है थर्टी जून को पब्लिश किया गया था, बट, uh, ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है इलेवेंथ अगस्त से स्टार्ट हुआ था। सो, आज तो मैं फोर्टीन अगस्त को वीडियो बना रहा हूँ, आराम से आप अप्लाई कर सकते हो। क्लोजिंग डेट है एथ सितंबर, ठीक है जी। अब यहाँ पर प्रोजेक्ट इंजीनियर की जो वैकेंसी है वो एक टेन्योर बेसिस पर है, परमानेंट जॉब नहीं है। दूसरी बात, सैलरी जो है प्रोजेक्ट इंजीनियर 1 के लिए मिनिमम 2 ईयर्स का एक्सपीरियंस चाहिए और सैलरी 50,000 प्लस डीए जो पीडीएफ के अंदर मेंशन किया गया है 50% ऑफ दिस पे होने वाला है। तो टोटल अगर आप ऐड कर लोगे तो 75,000 ये आपका पर मंथ सैलरी हो जाएगा। 40 वैकेंसी आपके लिए, बाकियों के लिए तो हायर 4 इयर्स 8 इयर्स का एक्सपीरियंस चाहिए, तो हमारे कम्युनिटी के अंदर नहीं है, तो आप देखना भी मत। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर सबसे पहले हम देखते हैं कि कौन सी वैकेंसी निकली है। अनरिजर्व्ड वालों के लिए एक, ओबीसी वालों के लिए एक, in total 2 vacancy. Mechanical engineering की डिग्री होनी चाहिए, 2 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए।
और ये रहा एक्सपीरियंस का डोमेन, ठीक है जी। अब यहाँ पर डिजायरेबल है, ये सारी चीज़ है तो चेरी ऑन केक है, बाकी कुछ नहीं, ये कंपलसरी नहीं है, ठीक है। वैसे ही हर एक पोजीशन के लिए एक डिफरेंट रिक्वायरमेंट है। यहाँ पर मैकेनिकल या प्रोडक्शन इंजीनियर्स अप्लाई कर सकते हैं, दो साल का एक्सपीरियंस अलग डोमेन में चाहिए। अब यहाँ पर वैसे अगर आप नीचे जाओगे तो mechanical production, industrial production, again आप देख सकते हो experience required in different domain. फिर वैसे ही मैकेनिकल के लिए एक और अपॉर्चुनिटी है, फिर अगेन मैकेनिकल, तो सर बाकी ब्रांच कहाँ पर है? ये रहा बाकी branch, aeronautical, aerospace, electronics, electronics communication, telecommunication, electronics and electrical engineers. तो आप देख सकते हो हर एक पोजीशन के लिए दो साल का एक्सपीरियंस तो चाहिए ही चाहिए। फिर नीचे अगर आप जाओगे कंप्यूटर साइंस आईटी वालों के लिए भी है। फिर उसके बाद आप देख सकते हो बहुत सारी ऐसी वैकेंसी है। इन टोटल कितनी क्या वैकेंसी है मैंने टोटल काउंट तो ऊपर बता दिया था, पर ये जो पोजीशंस है अगर आप स्क्रॉल करते जाओगे करते जाओगे ये आपको खुद से पढ़ना पड़ेगा। पीडीएफ के लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, और अगर आप ऐप पर देख रहे हो तो फोल्डर सेक्शन के अंदर पीडीएफ मिलता ही है, ठीक है। तो आप देख सकते हो 25 सच पोजीशंस है और इन टोटल 40 वैकेंसी है और हर एक में एक डिफरेंट एक्सपीरियंस मांगा गया है, तो आप जिसमें फिट होते हो उस हिसाब से अप्लाई करना। फिर ये नेक्स्ट वाले और ये सब तो आपको देखना भी नहीं है क्योंकि इसके लिए तो चार साल का एक्सपीरियंस चाहिए और उसके नीचे तो आठ साल का एक्सपीरियंस चाहिए, ठीक है। तो ये सारा मैं स्लाइड हटा देता हूँ और अब जाते हैं कुछ इंपॉर्टेंट स्लाइड्स की तरफ। एज लिमिट के अंदर बात करें तो पी ई वन यहाँ पर अपर एज लिमिट 35 ईयर्स कहा गया है, स्पेशल कैटेगरीज के लिए रिलैक्सेशन मिल जाता है। इसके अलावा स्क्रीनिंग टेस्ट जो है उसके अंदर आपका जो एजुकेशन है उसका परसेंटेज का मार्क्स काउंट किया जाएगा, एक्सपीरियंस काउंट किया जाएगा, ठीक है, रेलिवेंट एक्सपीरियंस काउंट किया जाएगा। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें और कमेटी डिसाइड करेगी कि इंटरव्यू <coughs> सॉरी तो स्क्रीनिंग कमेटी डिसाइड करेगी कि कैसे क्या और सिलेक्शन प्रोसेस रखना है अगर बहुत सारे स्टूडेंट्स अप्लाई करते हैं। वैसे interview is the whole and sole motto of their selection, जैसे आप यहाँ पर पढ़ सकते हो। Based on the performance in the pre online interview candidates will be shortlisted for the final personal interview, और उसके बाद आपका सिलेक्शन हो जाएगा। इंडियंस ही अप्लाई कर सकते हैं, ऑल इंडिया एलिजिबल है, उसके अलावा नहीं। और एडीए के अंदर आप पाँच साल मैक्सिमम सर्व कर सकते हो, तीन साल तो फिक्स है, फिर और two years extendable depends on your performance and company की रिक्वायरमेंट, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कितना परसेंट होना चाहिए, सिक्सटी परसेंट मिनिमम होना चाहिए, बस इतनी सी बात है। फिर बाकी तो यहाँ पर सैलरी के बारे में बताया गया है, पचास परसेंट ऑफ डी ए प्लस आपको जो स्टार्ट में बताया गया था रेम्यूनरेशन। इसके अलावा तो कुछ ज़्यादा है नहीं, पीडीएफ के अंदर इतनी सी बात है। अप्लाई कब और कैसे क्या करना है उसके बारे में यहाँ पर जानकारी दे रखी है, जो मैंने स्टार्ट में भी आपको बता दिया था। And yes, that's it for today. I hope you have understood everything. उसके बाद भी अगर आपको कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। Meet in the next video, till then take care, bye bye for now, see ya, bye.